दो फ्रेंड्स एक दूसरे के साथ ऐसे रिलेशनशिप स्टार्ट करते हैं जिसमें कोई भी कमिट्मेंट नहीं कैसे रिलेशनशिप टिक पाई की आगे क्या होगा यह हम आज की मुवी फ्रेंड्स विद बेनिफिट्स ये 2011 की एक रोमैंटिक हॉलिवड मुवी में हम देखेंगे अगर आपको एक्सप्रेंशन अच्छा लगता है तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा बीना किसी दरीके एक्सप्रेंशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हम हमारे में कारेक्टर डिलन को देख सकते हैं डिलन एक ब्लॉगर था और उसके एक कमपनी भी थी अपनी काम की वज़े से अपनी गर्फरेंट को टाइम नहीं दे पाता एक दिन जब वो मुवी देखने के लिए जाने वाले थे इस वर भी डिलन बहुत ही लेट हो गया जब वो अपनी गर्फरेंट से मिला तो उसे वो ब्रेकप कर लेती है कहती है तुम हमेशा अपने काम पर इध्यान देती हो मुझ पर तुम्हारा कभी भी फोकस नहीं होता इसे के पैरलल में हम हमारी और एक मैन गैरेक्टर को देखती है इसका नाम है जेमी जेमी के बॉइफरेंट ने भी आज उसके साथ ब्रेकप कर लिया कहा कि तुम बहुत ही इमोशनली अनेवलेबल हो एक्चॉल में जेमी ये रोमेंटिक मुवीज देखती है उसे हमेशा लगता है उसे बचाने वाला प्रिंस चार्मिंग आने वाला है उसके लिए सिंग करेगा उसके लिए डांस करेगा ये सारी चीज़े बहुत ही कमिटमेंट लेती है और ये कमिटमेंट करने वाला जेमी को अब तक कोई भी मिला नहीं है इन दोनों के ब्रेकप के बाद ये दोनों बहुत हर्ट हो चुके थे डिसाइड करते हैं कि अब कभी भी डेट नहीं करेंगे एक्च्वल में जेमी नियॉयॉक में रहती है और डिलन एले में इसके बाद तुरन नेकसिन में हम देखते है डिलन एले से नियॉयॉक में आ रहा था उसे एक अच्छे जॉब की ओफर आई थी और ये ओफर जेमी की वज़े से आई है एक्च्वल में जेमी की फ्रीलाइंसर एचर कंसल्टन्स है जेन भी कंपनी को अच्छे इंप्लोईश शाही होती है इनका कॉन्टाइक को उने दे देती है इसी वज़े से जेमी ने डिलन को कॉन्टाइक किया था अब जॉब इंटर्वी देने के लिए डिलन नुई यॉक में पहुचा जैमी वहाँ उसका वेलकम करने के लिए जैमी को लगता है कि अब डिलन को जीक्यू मैगजिन में काम करने के लिए मिलेगा यह उसके लिए बहुत ही बड़ी उपोचुनिटी है पर डिलन को इसका सीरियसनेस नहीं था उसके लाइब बहुत ही अच्छी थी और एले भी उसे पसंद था जैमी नहीं कहा कि नुई यॉक बेस्ट है तुम्हें इसे उपोचुनिटी कभी भी नहीं मिलेगी इतनी बड़ी कमपनी में काम करना है बहुत बड़ी उपोचुनिटी है डिलन इंटर्वी देकर रहा है और उसे जॉब मिल भी जाता है पर अभी भी उसे नुई यॉक में रहना है या नहीं इसे लेकर वो शूर नहीं था जेमी नहीं कहा कि मैं तुम्हें दिखा कर रहूंगे कि नुई यॉक कितना बेस्ट है वो फिर उसे ब्रुकलिन ब्रीज के पास एक बार में लेकर आई यहाँ बर डिलन एक सेलिब्रेटी से भी मिलता है और उसे वो इतना अच्छा नहीं लगा इसके बाद उसे बहुत ही टॉल बिल्डिंग के उपर लेकर आई जेमी ने कहा कि मैं जब भी अपसेट होती हूँ तो हमेशा यही पर आती हूँ यह उसके लिए बहुत ही ब्यूटिफुल सा एक्स्पिरियंस था डिलन को भी बहुत अच्छा लगता है डिलन के फादर वे एक बहुत बड़े व्राइटर थे यह बाद जेमी को पता थी तो जेमी ने उसे पुछा तुम यहाँ पर जॉब ले रहे हो इसके बारे में तुम्हारे फादर क्या कहेंगे डिलन गयता है मैं हमेशा लाइफ में जो भी करू वह अच्छा ही करूँगा यह मेरे फादर को हमेशा लगता था मुझे बाद प्राउड होते है इसके बाद जेमी डिलन को टाइम स्क्वेर में लेकर आई वहाँ पर सब लोग एक सिंक्रोनाइजेशन में डांस करने लगते है जेमी ने कहा इतनी बड़ी सीटी में लोगों का अकिला न लगे तो इसलिए सब मिलकर यहाँ डांस करते है उन्हें लगता है कि किसी चीज़ को पार्ट है यह सारी चीज़े देखकर डिलन ने भी डिसाइड कर लिया कि वो नियॉयोक में रहेगा डिलन ने फिर अपना जॉब जॉइन किया सबके साथ वो बहुत ही फ्रेंडली था उसका एक नाया फ्रेंड बनता है जिसका नामें टॉमी डिलन के ओफिस में जॉब का कॉंट्रेक्ट साइन करवाने के लिए जेमी आई हुई थी ये एक वनियर कॉंट्रेक्ट है पर फिर भी डिलन छोड़ का जा सकता है पर जेमी कहती है कि ऐसा करना मत अगर तुम छोड़ का चलेगे तो मुझे कोई भी बोनस नहीं मिलेगा बात करते करते डिलन जेमी से पूछ लेता है मैं सिर्फ as a friend तुमें पूछ रहा था इसके बाद फिर ये दोनों लंच के लिए आए बाते करते करते अपने प्रिवियर्स ब्रेकप के बार में बात करने लगते है उनके एक्स पार्टनर्स को उनके बार में क्या लगता था इस सारी चीज़े एक दूसरे को उन्होंने बता दी ये हमेशा एक दूसरे के साथ बहुत ही honest रहते है इस वज़े से इनकी friendship strong हो जाती है जेमी ने कहा कि कल रात मेरे घर पर पार्टी है जहाँ पर तुम और भी फ्रेंज बना सकते हो डिलन भी इस पार्टी में पहुँच गया बहुत सारे मजे करता है इसके बाद ये दूनों एक दूसरे से मिलने लग गए थे एकरा डिलन जेमी के घर पर मूवी देख रहा था जैसे कि हमें पता है ये जेमी को romantic movies बहुत ही अच्छी लगती है डिलन कहता है कि सारे मूवी एक ही टाइप की होती है इन मूवी में relationship के लिए लोग कितना सब कुछ करते है किसे से प्यार करना इतना complicated होना नहीं चाहिए जेमी भी इस बात से agree करती है को कहती है कि आदमी की physical needs होती है उसी complete करने के लिए हमें इतना सब कुछ नहीं करना चाहिए डिलन कहता है कि जैसे हम किसी के साथ tennis कहलते है उसी तरीके से ये भी चीज़े होना ही चाहिए दोनों को एक concept बहुत ही अच्छा लगा तो डिलन जेमी से बुछता है कि तुम्हें tennis कहलना है इसका मतलब है बिना किसी commitment के साथ डिलन उसके साथ physical relationship रखना चाहता था जेमी कहती कि ऐसा कैसे क्या हम एक दूसरे से attracted भी है इन दोनों ने एक दूसरे को notice किया और हो realize करते हैं कि दोनों attractive है और इसके बाद इस दोनों intimate हो गे इन्होंने कसम ली थी कि इनकी relationship सिर्फ physical रहेगी कोई भी emotions involved नहीं होंगे यह हमें शाचे friends रहेंगे और कोई भी problem नहीं आएगा इस रात के बाद कुछ दिन बीच जाते है दोनों के बीच में ज़रा awkwardness था तो एक दिन जेमी ही डिलन के office में आके दोनों ने इस issue पर बात की उन्हें लग रहा था कि शायद जो भी हुआ इस वज़े से इनकी relationship में awkwardness आ चुका है डिसाइड गरते हैं कि ऐसा फिर से कुछ भी नहीं करेंगे पर एक दूसरे से दूर रह नहीं पाया और फिर से intimate हो जाते है एक दिन जब वे साथ थे तभी आचानक से जेमी की मदर आ जाती है जेमी ने मदर को situation समझाए और मदर को बात अच्छी लगी actual में जेमी की मदर ने भी कभी भी commitment नहीं की थी उसका divorce हो जाने के बाद वो कभी भी settle नहीं हुई थी एक जगा पर वो टिकती भी नहीं थी इसके बाद ने एक सिन्मेम देखते है कि डिलन और टॉमी जब हैंग आउट कर रहे थे तब डिलन ने उसे जब जेमी के बारे में बताया तो टॉमी कहता है कि तुम्हारे relationship कभी भी work नहीं करेगी लटकियों का इन सब चीजों को देखने का नजरिया बहुत ही अलग होता है वो तुम से कुछ भी कहया है पर वो कुछ अलग चीज ही चाहती होगी अब ज़रा टाइम गुजर चुका था तो एक दिन जेमी रियलाइस करती है कि उसे फिर से डेट पर जाना है वो एक सिरिस रिलिशन्शिप चाहती थी दिलन कहता है कि ठीक है यह अरेंज में तोडने के लिए रेडी था इसके बाद दुनों पाक में आए और उसने कहा कि मैं उस लड़की को देट कर सकता हो वो ही पर जाकर उसने डारेक्ली उसे बात कर ली बाद में उसे बता चला कि उस लड़की का हजबन और कीड़ भी है जेमी उस पर बहुत अस्तिया उसने भी पाक में और एक लड़की को नोटिस किया इस बार जेमी ने जाकर उसे अप्रोच किया वो एक डॉक्टर था और जेमी उसके साथ डेट पर जाने वाली थी वो दोनों फर्स डेट पर गए एक दुसरे को बहुत या अच्छे लगते है डॉक्टर का नाम था पारकर और पारकर को जेमी के साथ उसके घर पर चलना था पर जेमी उसे कहती है कि मेरा एक रूल है पार्च डेट तक मैं किसी को भी घर पर नहीं ले जाती उसने उसे बताया कि मैंने इमेजिन किया है कि मेरे भी लाइफ में मुवी जैसा एक हिरो आएगा मेरा एक प्रिंस चार्मिंग अब जब जेमी और पारकर डेट करने लग गए थे तो डिलन का ज़रा अकेला महसूस होता है उसे मिस करता है उसने दूसरी लड़कियों के साथ डेट पर जाने का ट्राइ किया पर फिर भी उसे अच्छा नहीं लगता इसके बाद हम देखते हैं कि जेमी और पारकर की पास डेट कंपलीट हो गई थे ये दोनों इंटिमेट हो गए जेमी अगली सुबा उठी और डोनर्स लेने के लिए जाती है पारकर मोगे का फायदा उठा कर उसे कुछ भी ना बताते हुए उसके अपार्मेंट से निकल रहा था जेमी नहीं उसे पकड लिया तो वो बहाने बनाता है जेमी बहुत ही हर्ट होके जेमी को बुरा लगा तो पारकर कहता है जो प्रिंस चार्मिंग तुम्हें अपनी लाइफ में जाई है वो मैं नहीं हूँ वो उसे इतना टाइम और अटेंशन नहीं दे सकता इसी बात पर उनका ब्रेक अप हो गया ये सब बात जज़ जेमी डिलन को बताती है डिलन कहता है कि उसे भूल जाओ वो बहुत ही घटी आदमी था जेमी को चीरफ करने के लिए उसे जो पेंटिंग अच्छी लगती थी ये डिलन ने बाय कर ली थी जेमी को ए पेंटिंग बहुत अच्छी लगी जब वो घर पर आये तो उसकी मदर अचानक से फिर से चली गई थी हॉलिडे था तो जेमी और उसकी मदर एक साथ टाइम स्पेंट करने वाले थे जेमी को बहुत ही बुरा रगता है डिलन को जब बात पता चली तो कहता है तुम मेरे साथ मेरे घर पर आ सकती हो वैसे भी तुम घर पर बहुत जादा बोर हो जाओगी उसने डारेक्ट लेटिकिट बुक कर ले और उसे घर पर लेकर आता है डिलन के घर पर उसके फादर के साथ उसकी सिस्टर भी रहती है ये सब एक दूसरे से इंट्रोडेउस हुए डिलन के फादर और उसकी सिस्टर ऐनी को जिए में बहुत अच्छी लगती है यहां मैं पता चलता है कि डिलन के फादर को अलजाइमर था, इस वज़े से सारी चीज़े वो भूल जाते थे, वो बहुत ही जाधा embarrassing चीज़े करते थे, वो अब जो भी चीज़े करते है, कभी-कभी अपने पैन पहनना भी भूल जाते है, यह सब चीज़े डिलन को जरा uncomfortable लग गया एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंट करना इने बहुत ही अच्छा लगता है तो डिलन ने कहा तुम मेरे लाइफ में आई यह मुझे बहुत अच्छा लगा जैमी कहती कि तुम में मेरे लिए बहुत ही स्पेशल हो यह बात करते-करते दुसरे के साथ इंटिमेट हो जाते है रात में जब डिलन जैमी के रूम से बाहर निकल कर अपने रूम में गया तब एने ने बात नोटिस की थी अगली रात डिनर करते वाट डिलन के फादर को अचानक से अपनी वाइफ की याद आ कि उनको अल्रेटी डिवास हो चुका था तो इस बात से उसके फादर बहुत ही अपसेट हो गया डिलन को जिस बहुत ही इंबरसिंग लगी थी इसके बाद नेक्स डे जब डिलन जैमी को सीटी दिखाने के लिए लेकर गया तो होल्रूर साइन पर बेट जाते है डिलन डर रहा था पर जैमी उसे जबरदस्ती लेकर गई उससे कहते कि तुम्हें अपने फादर को लेकर इंबरस नहीं होना चाहिए लोग उने क्या समझते हैं ये चीज़ इतनी जादा मैटर नहीं करती वो तुम्हारे फादर है और तुम्हें उनी नजरों से उन्हें देखना चाहिए डिलन को ये भी बास सही लगी जिस साइन पर वो थे यहाँ बैटना अलावड नहीं था तो पुलिस उन्हें पकड भी लेते है बैचारा डिलन हाइट से डरता था तो इस वज़े से भाग भी नहीं पाया इनका वेकेंड ऐसे ही बहुत ही अच्छे से चाह रहा था तब एक दिन एनी डिलन से बात करती है कहती है तुम दोनों के बीच में चल कह रहा है मैंने नोटिस क्या तुम एक दूसरे के लिए बहुत ही परफेक्ट हो डिलन कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है हम दोनों सिर्फ फ्रेंड है और वैसे भी वो बहुत ही जादा डामेज़्ट है वो मेरे साथ रिलेशन्शिप में नहीं रह सकती ये सारी बात जेमी ने सुन ली थी उसे बहुत ही अपसेट लगा रात में उसने फ्लाइट कर ली और वैसे गुस्से में वहाँ से चली जाती है डिलन में न्यॉयॉक आया अपना काम कंटिनू करता है पर उसके जेमी से कुछ भी बात नहीं होती है उसे पूरी तरह के से इंग्नोर कर रही थी है कुछ भी कॉल्स नहीं उठाती है एक दिन जेमी को एक कंपनी की रिक्वार्मेंट आये वो डिलन को किसी भी हाल में हायर करना चाहते थे जेमी फिर भी डिलन को कॉन्टैक नहीं करती डिलन को पता था कि जेमी हमेशा एक टाइम पर खा जाती है बिल्डिंग के रूप टॉप पर तो उसे टाइम पर वो भी उसके पास भोच गया उसे बुछता है कि तुम मुझे अवाइड क्यों कर रही हो जेमी ने कहा कि मैं एमोशनली एनवलेबल हूँ हम दोनों कभी पर एक साथ नहीं रह सकते डिलन कहता है कि वो सारी चीज़े सिर्व में मेरे सिस्टर से खह रहा था उसका कुछ भी जादा मिनिंग नहीं है जेमी कहती कि तुमने मुझे कभी भी सिरियसली लिया ही नहीं उसे एक्चुल में डिलन के लिए फिलिंग्स आ गई थी ये बात डिलन रियलाइज नहीं कर पाता उसे इस तरीके से खोने के बाद उसे बहुत बुरा लगता है जेमी को अच्छे लगने वाली रोमेंटिक मुई जो उसे अच्छे नहीं लगती थी ये भी उसे मिस करते हुए देख रहा था जिस कंपनी ने पहले जेमी को कॉन्टाक किया था वो ही डारेक्ली डिलन को कॉन्टाक कर लेती है डिलन जाकर उसके साथ मिटिंग कर आया तो जेमी कोई बात पता चलने के बात उसे कंफरेंट करने के लिए उसके पास बोच गई उसे कहती है तुम्हारा कॉंट्राइट है तुम इस तरीके से छोड़ कर नहीं जा सकते हैं डिलन कहता है कि मैंने सिर्फ एक ही मिटिंग की थी पर अगर सचुष में जॉब छोड़ कर जा रहाऊंगा तुम्हारा बोनस का चेक में लिख कर जाऊंगा फिर से इन दोनों का जगड़ा हो जाता है हम देखते हैं कि आनी को जरा बहार जाना था तो कुछ दिनों के लिए डिलन के फादर उसके पास आकर रहने वाले थे जेमी की मदर भी अब वापस आ गई थी एक दिन जब यह हैंगाउट कर रहे थे तो सारी सिचुएशन देखकर कहती है तुम सिर्फ डरती हो मेरी मिस्टेक्स फिर से रिपीट नहीं करना चाहती है तुम जो यह सब बात कहती हो तुम यह प्रिंस चार में ही चाहिए मूवी जैसा एक हिरो चाहिए पर एक्चुल में तुम यह सब चीज़े नहीं चाहती तुम्हें एक स्ट्रॉंग पार्टनर चाहिए जो तुम्हारे साथ पूरे वर्ल्ड पर कबजा कर सके मदर को भी लगता था कि डिलन उसके लिए परफेक्ट है नेक्सिन में डिलन के फादर उसके पास पहुझ गए थे एरपोर्ट पर लंच करते हैं तो भी उसके फादर ने अपनी पैंड निकाल कर बाजू में रख दी इस बात से पहले वो इंबारस्ट हो जाता पर जेमी ने उससे जैसा कहा था कि अपने फादर से तुमें इंबारस नहीं होना चाहिए तो डिलन ने वेसाई किया उसने भी अपनी पैंड निकाल दी उनने फादर के साथ लंच करता है लोग क्या करेंगे इसका उससे फरक नहीं पड़ता लंच करते हो उसके फादर अचानक से किसी लड़की का नाम लेने लग गए डिलन कहता है कि वो लड़की कौन थी फादर ने कहा कि मैं जब यंग था तब वो मुझे मिली थी वो मेरे लाइफ का प्यार थी मैं कभी भी उससे भुला नहीं पाया शायद उसी वचे से तुम्हारी मदर ने मुझे डिवास ले लिया फादर पहले ये सब बात नहीं कर सकते थे पर वो कहते हैं ये लाइफ बहुत ही ज़ादा शौर्ट है तुम्हें इस तरीके से उसे वेस्ट नहीं करना चाहिए ये सुनकर डिलन ने रेलाइस किया कि वो कितना जेमी से प्यार करता है वो डारेक्ली जेमी से मिलने के लिए निकल पड़ा जेमी आज रात उसकी मदर के साथ कही जाने वाली थी और उसकी मदर वहाँ पोश्टी नहीं डिलन जेमी की मदर के साथ बात की थी और वो वहाँ पर भोट जाता है अचानक से जेमी के आस-पास के सारे लोग डांस करने लगके उसने डिलन को नोटिस किया यह उसे जेमी को जिस तरीके से मुवीज अच्छी लगती है वैसे ही किया था वो गयता है कि मैंने तुम्हें बहुत ही मिस किया मुझे मेरा फ्रेंड वापस चाहिए ये तुमसे बहुत ही जादा प्यार करता हो जैमी कहती कि मुझे सब लोगों के सामने किस करो और डिलन ने भी यह किया इसे के साथ इनकी एक स्ट्रॉंग रिलिशन्शिप स्टार्ट हुई अगर आपको वीडियो अच्छ लगा तो प्ल